तो आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश एंड कमाल का है, इसलिए दोस्तों क्योंकि इसमें आपको मैं टोटल इस ब्रांड के बारे में बताने वाला हूँ, साथ ही साथ ये कौन-कौन से प्रोडक्ट लॉन्च करने वाला उसका भी डिटेल दूंगा एंड ऑल दो इसकी हर एक बारीकी से चीज़ों को मैं एक्सप्लेन करूंगा। एंड सबसे बड़ी बात कि ये एक मेड इन इंडिया होने वाली है एंड दोस्तों ये एक इंडियन ब्रांड है तो वो भी मैं बताऊंगा, यानी कि हर एक छोटी-छोटी बातें मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर बने रहना। बाकी दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट कर दूं कि यार ये कंपनी का नाम है सेंस। दोस्तों इस ब्रांड के बारे में कुछ और भी आपको बता दूं कि यार ये जो कंपनी है ये जितने भी प्रोडक्ट्स को बनाएगी वो लोकली बनाने वाली है, यानी कि मेड इन इंडिया होगा। एंड दोस्तों ये जो है कंपनी ये हरियाणा एंड गुरुग्राम बेस्ड है, तो वहाँ के लोकल में, अ, बनाया जाएगा एंड दोस्तों वहीं पे इसका फैक्ट्री, अ, सेटअप है। बाकी दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि इसकी फर्स्ट रेंज है, आई मीन जो फर्स्ट, अ, ग्रुप है जो कि रखा गया है, अ, टी डब्ल्यू एस में, वो काफ़ी बेहतरीन रखा गया है, जो कि यस आपको काफ़ी सारे वेरिएशन देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ जो टी डब्ल्यू एस की क्वालिटी है वो भी अच्छी खासी बताई जा रही है। वहीं आप लुक्स तो देख सकते हैं, अगर फर्स्ट इंप्रेशन की बात करी जाए तो यार लुक्स इट्स बेटर। बाकी दोस्तों अगर मैं इसकी डिज़ाइन की बात कर लूँ तो यार डिज़ाइन थोड़ा सा अलग रखने की कोशिश करी गई है एंड यस एक्चुअली ये थोड़ा सा बेहतर भी देखने को मिल रही है। बाकी दोस्तों साथ ही साथ इसकी, अ, bottles भी है जो कि स्मार्ट्स बॉटल हैं एंड दोस्तों इसमें काफ़ी सारे और भी रेंजेस हैं। बाकी दोस्तों मैं अगली, अ, प्रोडक्ट की बात कर लूँ तो आपको इसमें स्मार्ट वॉच भी देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों सिर्फ स्मार्ट वॉच नहीं, आपको सिंपल वॉचेस भी देखने को मिलेगा different different colour options and variation में। साथ ही साथ आपको नेक बैंड भी देखने को मिलेगा जो कि यस काफ़ी सारे अच्छे कलर्स एंड यस जो स्पेसिफिकेशन होने वाली है वो भी काफ़ी बढ़िया है। यानी कि दोस्तों अगर ये कंपनी अच्छी खासी हुई, मीनवाइल जो और भी लोकल ब्रांड्स हैं, जैसे कि लोकल तो उसे नहीं बोल सकते हैं बट यस वो काफ़ी अच्छे ब्रांड्स हैं, उसे काफ़ी कंपटीशन दे सकती है ये। तो यार अगर नेक बैंड की बात कर लूँ तो काफ़ी सारे फीचर्स के साथ आते हैं, जिसमें कि, अ, फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट, ब्लूटूथ 5.2 वेरिएशन जो कलर की है वो काफ़ी अच्छी खासी है, अ, इंस्टेंट पेयर, अ, टेन एम एम के ड्राइवर्स, अ, अच्छी साउंड क्वालिटी है। उसके बाद दोस्तों जो, अ, ई एन एक्स की टेक्नोलॉजी है वो भी रखी गई है। एंड दोस्तों जो वॉच है, वॉच में भी काफ़ी, अ, बजट देखने को मिलेगा। Budget in the sense of जो स्पेसिफिकेशन होने वाली है वो काफ़ी तगड़ी देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको आई पी सिक्सटी एट का सपोर्ट मिलेगा, साथ ही साथ, अ, 150, अ, जो स्मार्ट वॉच फेस होती है वो देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों battery backup, Bluetooth calling, smart watch की जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छी खासी साइजेस में है एंड जो क्वालिटी है वो भी अच्छी खासी रखी गई है। जो पिक्सल साइज है वो भी काफ़ी अच्छा रखा गया है। जो पिक्सल की जो मतलब ओवरऑल मुझे डिस्प्ले काफ़ी अच्छी लगी है। वेल, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया यार तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर लो, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा इस, अ, ब्रांड के बारे में, अ, फाइंड आउट करने में। तो प्लीज़ channel को subscribe कर लो एंड बेल Notification को ऑल पर डालो, क्योंकि ये ब्रांड अपनी जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो कल ऑफिशियली लॉन्च करने वाली है फ्लिपकार्ट पर। एंड दोस्तों मैं उस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने वाला हूँ एंड ऑल दो मैं उसका प्रॉपर रिव्यू दूंगा, तो उसके लिए भी आप channel को subscribe जरूर से कर लेना एंड video को लाइक नहीं किया यार video को लाइक कर लो, सपोर्ट दिखाओ। बाकी दोस्तों यार यस, ये मेड इन इंडिया है, जो इसकी डिज़ाइन है वो यूएस से ली गई है, इंस्पायर्ड है। एंड यस, जो इसकी सर्विस सेंटर है वो भी काफ़ी अच्छी खासी नंबर्स में देखने को मिल जाएगा, वो भी डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में। ऑल्दो दोस्तों जो और भी ब्रांड्स है जैसे कि मीवी, बोट, ये भी ऑफिशियली यानी कि जो ऑफलाइन मोड्स में है वो तो नहीं प्रोवाइड कर रही है, बट यस ऑनलाइन मोड में काफ़ी सारे ऑप्शंस दे रही हैं। तो यस, इसके लिए आप बेफिक्र रहना। सबसे बड़ी कंसर्न ये है कि यार ये प्रोडक्ट अच्छी दें, यानी कि जो क्वालिटी है वो अच्छी दें and yes the sound quality या फिर जो उसकी जो चीज़ है, जो प्रीमियमनेस है वो थोड़ी सी अच्छी दे। बाकी यस, जो tws है उसकी काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में चीज़ों को दिखाने की कोशिश करी गई है एंड ऑल दो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लग रही है। दोस्तों आपको ये भी बता दूं कि मुझे अच्छा इसलिए लग रहा है कि यार ये ब्रांड मेड इन इंडिया होने वाला है एंड दोस्तों फाइनली इंडिया में जो खुद की जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होने वाली हैं, खासतौर पे tws जो गैजेट्स हैं उसके रिगार्डिंग इंडिया में सेटअप काफ़ी मजबूत हो रही है, तो इसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा खुशी है। बाकी दोस्तों yes, I love this brand because हालांकि मुझे नहीं पता कि इसकी क्वालिटी और कैसी चीज़ें होने वाली है, बट यस अगर ये अच्छा रहता है then yes this is the best options. क्योंकि दोस्तों जो मिड रेंज में है जैसे कि पीट्रॉन, फिर से नॉइज़, इस सबको काफ़ी अच्छी टक्कर दे सकती है, नो डाउट। बाकी दोस्तों कल देखते हैं कि यार प्रोडक्ट जब लॉन्च होती है तो मैं जब ऑर्डर करूँगा एंड बस उसे मैं रिव्यू करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। ऑल दो उसके बाद मैं टोटल डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। एंड यस, इस कंपनी का सबसे बड़ा कंसर्न मुझे यही लग रहा है कि अगर ये सर्विस सेंटर में इश्यूज़ होगा, लाइक कस्टमर कॉल पिक नहीं करना, लेट से पिक करना, रिस्पॉन्ड कम आना, तो यार जैसे कि मीवी के साथ पंगा है तो वो पंगा अगर हुई तो मे बी ये थोड़ा सा कंसर्न की साइड हो सकती है। बट यस, जहाँ तक मुझे पता है, जहाँ तक पता चला है, ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गनेस के साथ सेटअप करा है। तो यस, सर्विस सेंटर में इश्यूज़ नहीं होगा, यानी कि सर्विस सेंटर के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम्स होती हैं या जो भी प्रोडक्ट डिफेक्ट होते हैं तो उसके रिगार्डिंग कोई भी इश्यूज़ नहीं होगा। जो कस्टमर कॉल है वो पिक जल्दी होगा, रिस्पॉन्ड भी जल्दी होगा, वेदर इट इज़ ईमेल और फ़ोन कॉल्स। तो होप सो कि क्वालिटी भी अच्छी दे। एंड दोस्तों ये चार कैटेगरी में प्रोडक्ट को लॉन्च करेगा। सबसे पहला T W S second one smart watch and जो नॉर्मल वॉच है वो भी। एंड दोस्तों नेक बैंड साथ ही साथ स्मार्ट bottles एंड मुझे ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग लगा कि यार ये स्मार्ट bottles क्यों ला रहा है। बट दोस्तों नाउ अगर ट्रेंड की बात करें तो यार स्मार्ट bottles काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है हाई एंड डिमांड में है। तो यस अगर ये कंपनी अगर सही से प्रोडक्ट को लॉन्च करती है, यानी कि जो क्वालिटी है वो सही रहा तो यस काफ़ी ज़्यादा सेल होगा। एंड अगर सोर्स की बात करें तो यस ये ब्रांड काफ़ी मेहनत के साथ लॉन्च हो रही है। तो यस ये काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देने वाली हैं जो इनके कंपटीटर्स हैं। हालाँकि दोस्तों आप लोग कमेंट में बताओ कि यार ये इंडियन ब्रांड होने वाली है एंड सारा सेटअप यानी कि टोटल सेटअप इंडिया में होने वाली है बाकायदा गुरुग्राम एंड हरियाणा साइड में। तो यार आप लोग कितना एक्साइटेड हो कमेंट में ज़रूर बताना। साथ ही साथ आप लोग ये भी बताना कि आप लोग इस ब्रांड से क्या एक्सपेक्टेशन रखते हो। बाकी दोस्तों अगर मैं इसके हाईलाइट्स की बात कर लूँ जो कि स्पेसिफिकेशन होने वाली है whether it is T W S और नेक बैंड तो यार दोनों की काफ़ी ज़्यादा एडवांस रखी गई है। मीन वाइल आपको दोनों में डिफरेंट डिफरेंट ड्राइवर्स देखने को मिल जाएगा। अगर मैं नेक बैंड की बात करूँ तो आपको ट्वेल्व एम एम का ड्राइवर देखने को मिलेगा। टी डब्ल्यू एस में आपको टेन एम एम का ड्राइवर देखने को मिलेगा। हालांकि डिफरेंट डिफरेंट मॉडल में डिफरेंट डिफरेंट ड्राइवर यूज़ करी गई हैं। साथ ही साथ आपको इंस्टेंट पेयर मोड, साथ ही साथ आपको जो बिल्ड है वो काफ़ी अच्छा रखा गया है, I P X four and five रखा गया है। साथ ही साथ आप लोग को इसमें एम ई एम एस का सपोर्ट देखने को मिलेगा एंड यस ए एन एक्स का टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगा। एंड दोस्तों जो आई पी एक्स रेटिंग है वो में काफ़ी अच्छी खासी रखी गई है। बैटरी बैकअप भी आपको uh, एक दिन का देखने को मिल जाएगा नेक बैंड में। एंड जो टी डब्ल्यू एस है उसमें भी काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। And yes Bluetooth 5.2 and दोस्तों जो इसमें एक एक्स्ट्रा फीचर दिया गया है जो कि बाकी आपको टी डब्ल्यू एस या फिर नेक बैंड में देखने को नहीं मिलेगा, जो कि ये फीचर्स है दोस्तों कि जब आप कॉल पे बात करोगे या फिर वीडियो कॉल पे बात करोगे तो आपके साथ क्या होता है कि वॉइस कभी-कभी नॉइज़ ज़्यादा देने लगता है या फिर नॉइज़ ज़्यादा आता है, तो उसको काफ़ी ज़्यादा स्लिम कर देगा, यानी कि जो वॉइस होने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। चलो आपको एक और तरीके से मैं एक्सप्लेन करता हूँ। लाइक जब ए एन एक्स की अगर बात करें तो वो वॉइस को सही करता है जब हम लोग कॉल पे बात करते हैं, बट दोस्तों ये टेक्नोलॉजी के थ्रू आप वीडियो कॉल पे जब बात करोगे तो उसे भी काफ़ी शार्प कर देगा। तो यस ये काफ़ी अच्छी बात है। आपको डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स में एंड कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। एंड जो दोस्तों जो हाईलाइट है वो मैंने बता दिया है। एंड यस मुझे काफ़ी ये पसंद पड़ रही है। दोस्तों ये ब्रांड पसंद पड़ने के पीछे तीन रीजंस हैं। फर्स्ट रीजन इज़ ये मेड इन इंडिया होने वाला है, जो कि यस लोकली मैन्युफैक्चर्ड होगा, जो कि गुरुग्राम एंड हरियाणा साइड होने वाली है। साथ ही साथ जो इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी खासी रखी गई है। मीनवाइल अगर मैं स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो वो भी अच्छा खासा रखा गया है, काफ़ी अच्छे खासे एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ। साथ ही साथ जो इसका प्राइस होने वाला है वो प्राइस भी काफ़ी अच्छा है। लाइक अगर मैं ईयरबड्स की बात करूँ तो वो भी काफ़ी बजट में रखा गया है। एंड वॉच की बात करूँ तो यार आपको 2000 में काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। दोस्तों आपके पास 2500 से 3000 का भी ऑप्शंस देखने को मिलेगा, यानी कि उसमें भी आपको क्वालिटी एनहांसमेंट ज़रूर देखने को मिलेगी। साथ ही साथ मुझे यार लुक लिटरली काफ़ी पसंद पड़ा यार। आप लोग कमेंट में जल्दी बताओ कि आपको ये कैसा लग रहा है। बाकी मुझे तो काफ़ी ठीक लग रहा है, बट येस आफ्टर लॉन्च अगर ये सब कुछ सही रहा तो सबका ये बेस्ट होने वाला है। बाकी अगर मैं स्पेसिफिकेशन की बात कर लूँ तो एज़ नो कि यार मैंने सब कुछ बता दिए हैं, ड्राइवर्स की भी मैंने बात कर ली है एंड ओवरऑल जो इसकी साउंड क्वालिटी है उसे टेस्ट करने के लिए मैं काफ़ी ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ। बाकी येस होप सो कि कल जल्दी फ्लिपकार्ट पर लॉन्च हो एंड यस मैं इसे फटाफट से बाय करूँ। बाकी यस मैंने आपको सारे स्पेसिफिकेशन बता दिए हैं एंड आपको सीरी एंड गूगल असिस्टेंट का भी ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। फाइनली मेरा तो ओपिनियन यही है कि ये ब्रांड काफ़ी अच्छी खासी होने वाली है। अगर मैं सोर्स की बात करूँ तो उसके अकॉर्डिंगली यार ये ब्रांड काफ़ी मजबूत के साथ लॉन्च होने वाला है। बाकी दोस्तों मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता, फिलहाल के लिए बस उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना एंड बेल Notification को ऑल पर डाल देना। आप लोग कमेंट में जरूर बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है, इस ब्रांड के बारे में क्या कहना है वो भी जरूर से बताना। एंड येस फाइनली तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो।